वेलकम बच्चों, आज हम रासायनिक बंध या केमिकल बॉन्डिंग के बारे में कुछ बेसिक जानकारियाँ प्राप्त करेंगे। जब आप 9th क्लास में आते हैं और केमिस्ट्री का लेक्चर अटेंड करते हैं तो ये शब्द बहुत सुनते हैं, अणु परमाणु, अणु परमाणु, एटम्स मॉलिक्यूल्स, काफ़ी बार सुना जाता है। तो ये एटम्स जो सबसे छोटी यूनिट होती है, ये दो या दो से अधिक मात्रा में जुड़कर मॉलिक्यूल्स बनाते हैं, यानी अणु बनाते हैं। तो आखिर ये अणु बनाते कैसे हैं, जुड़ते कैसे हैं? तो ये रासायनिक बंधों के द्वारा जुड़ते हैं, केमिकल बॉन्डिंग के द्वारा जुड़ते हैं। ये बॉन्ड्स तीन प्रकार के होते हैं। <coughs> पहला है सहसंयोजक बंध, जिसको कोवेलेंट बॉन्ड भी कहते हैं। दूसरा टाइप होता है आयनिक बंध या आयोनिक बॉन्ड, जिसको इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड भी कहते हैं। और तीसरा टाइप होता है उप सह संयोजक बंध या कोऑर्डिनेट बॉन्ड। तो जनरली ये तीन तरह के मुख्य बंध पाए जाते हैं जिनके द्वारा अणु परमाणु आपस में जुड़कर अणु बनाते हैं। क्यों बनाते हैं? क्योंकि ये अपना ऑक्टेट कंप्लीट करना चाहते हैं और आइडियल गैसेस की तरह स्टेबल होना चाहते हैं। और जनरली एक सिंगल बॉन्ड को बनाने के लिए दो इलेक्ट्रॉनों की आवश्यकता होती है। तो इनके एग्जाम्पल लेने से पहले मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ कि कोई दो दोस्त थे, टेंथ क्लास में पढ़ते थे, बोर्ड के एग्ज़ाम थे, बहुत मस्तियाँ करते थे और फेल हो गए। पिताजी किसान थे, उन्होंने बाहर पढ़ने भेजा था। फेल होके गांव गए तो पिताजी ने कहा वह फेल हो गए तो अब खेती करो और खेती के लिए भी खुद खरीदो खेत। गांव में गए, खेत की कीमत पूछी, पता चला खेत की कीमत है दो लाख रुपए। तो दोनों दोस्त अब क्या करेंगे? स्वाभाविक है कि एक एक लाख की पार्टनरशिप करेंगे। तो जब पार्टनरशिप बराबर की होती है इलेक्ट्रॉन के द्वारा बंध बनते हैं तो इलेक्ट्रॉनों की एक एक इलेक्ट्रॉन की पार्टनरशिप बराबर की होती है तो कोवेलेंट बॉन्ड या सहसंयोजक बंध बनता है और बराबर की पार्टनरशिप है, इसीलिए ये समान प्रकार के परमाणुओं में जनरली बनता है। एग्जाम्पल देखें अपन इसके, तो ये हाइड्रोजन है, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है, ये दूसरे हाइड्रोजन से जुड़ेगा, उसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन है, तो ये क्या बना लेंगे, ये एटम्स हैं और ये एक मॉलिक्यूल बना लेंगे, तो क्या बन जाएगा ये H2। अब इसका एक एग्जाम्पल और होता है जिसमें एक परमाणु थोड़ा सा अलग प्रकार का होता है, ज़्यादा अलग तो नहीं पर थोड़ा सा अलग, इसके मुकाबले में थोड़ा सा प्रबल ऋण विद्युतीय होता है। तो इनमें भी बंध बनता है, क्या बनाएंगे ये H और Cl partnership से बना बंध, परंतु इसमें क्या होगा कि इसमें आंशिक रूप से ऋण आवेश आ जाएगा और इस पे आंशिक रूप से धन आवेश, क्योंकि ये जो इलेक्ट्रॉन का पेयर है ये थोड़ा सा इसकी तरफ खिसक जाएगा, थोड़ा सा, इसलिए इस पे आंशिक ऋण आवेश इस पे आंशिक धनावेश आने से ये पोलराइज्ड हो जाएंगे, पोलराइज्ड हो जाएंगे। तो ऐसे बंध को हम कहते हैं ध्रुवी सहसंयोजक बंध। दूसरा टाइप है हमारा आयोनिक बॉन्ड। इसमें भी पार्टनरशिप तो बराबर की होती है, परंतु ये ऐसे परमाणुओं के बीच में बनता है जिनमें एक प्रबल धन विद्युतीय है और एक प्रबल ऋण विद्युतीय है, एक धन विद्युतीय तत्व है और एक ऋण विद्युतीय तत्व है। तो फलस्वरूप क्या होगा कि ये जब NaCl बनेगा तो इस पे आ जाएगा नेगेटिव चार्ज और इस पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि ये साझे के इलेक्ट्रॉन जोड़े को क्लोरीन अपनी तरफ खींच लेता है और जब इनको वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो ये आयोनाइज हो जाते हैं, ये Na plus और ये Cl minus. ऐसी स्थिति में Na का जो एटॉमिक नंबर 11 था वो 10 रह जाता है, क्योंकि इसके पास प्लस चार्ज आ जाता है। इसका जो एटॉमिक नंबर 17 था वो 18 हो जाता है, क्योंकि इसके पास एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा हो जाता है। और ये चार्जेबल होने के कारण इसको इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड के नाम से भी जाना जाता है। थर्ड टाइप है हमारा कोऑर्डिनेट बॉन्ड या उपसहसंयोजक बंध। तो इसको बताने से पहले अपन ये बता दें कि वो जो दो दोस्त और फेल हो गए, वो खेती करने की कहा पिताजी ने और खेत खरीदने गए, खेत की कीमत थी दो लाख, एक एक लाख दोनों ने मिलाए पार्टनरशिप में, लेकिन फसल हुई, मुनाफा हुआ तो एक दोस्त थोड़ा ज़्यादा समझदार था तो उसने मुनाफा ज़्यादा रख लिया। कोऑर्डिनेट बॉन्ड में क्या होता है कि मान लो दो दोस्त खेत खरीदने गए, खेत की कीमत थी दो लाख रुपए। एक दोस्त बहुत ज़्यादा गरीब था, एक बहुत ज़्यादा अमीर था, तो अमीर दोस्त ने कहा वह दो लाख रुपए मैं दे देता हूँ, मेहनत तू करना और जब मुनाफा होगा तो दोनों आधा आधा बांट लेंगे। वही कहानी इस कोऑर्डिनेट बॉन्ड में होती है कि ये एक बोर, बोरोन ट्राइफ्लोराइड है। बोरोन का एटॉमिक नंबर पाँच होता है, पिछले वीडियो में भी हमने बताया था इसका उदाहरण। इसकी वैलेंसी होती है तीन, तो इसके पास इलेक्ट्रॉनों की कमी होती है और ये जो अमोनिया है इसका एटम, नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सेवन होता है, तो इसके पास एक एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म या लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन पाया जाता है। तो ये इस इलेक्ट्रॉन युग्म को इसे दान करके आपस में जुड़ जाते हैं और इस तरह से ये एक मॉलिक्यूल बना लेते हैं B F three N H three. तो इस बंध को तीर के निशान से दर्शाते हैं। तो यहाँ ये जो है ये एक दाता है, इसलिए इसको लेविस बेस कहेंगे, और ये ग्राही है, इसको लेविस एसिड कहेंगे। और यहाँ हम इनका ऑक्टेट देखें तो ये दो इलेक्ट्रॉन, ये दो इलेक्ट्रॉन, ये दो इलेक्ट्रॉन, ये नाइट्रोजन ने दिए वो, वो दो इलेक्ट्रॉन ऐसे दर्शा देते हैं क्रॉस से, ये दो, ये इसके दो, ये इसके दो। तो इस तरह से हम देखें कि इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट हो गया है और इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट हो गया है। तो इस प्रकार के जो स्ट्रक्चर बनते हैं उनको लेविस स्ट्रक्चर कहते हैं। ये जो हमने इलेक्ट्रॉनों के चिन्ह बनाए इनको लेविस डॉट सिंबल या लुईस बिंदु प्रतीक चिन्ह कहते हैं। तो इस तरह के एग्जाम्पल्स भी आजकल एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। इसी तरह की जानकारियाँ आपको हम और भी देते रहेंगे सरलतम तरीके से। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। Thanks for watching.